ब्रिज भूशन शरन सिंग से जुड़ी बड़ी खबर है नाबालिक महिला पहलवान ने शिकायत वापस ले ली है पट्याला हाउस कोट में शिकायत वापस ली है कोट में नाबालिक के साथ उसके पिता और दादा भी पहुँचे थे और वापस ले ली गई है शिकायर इससे पहले नाबालक की ओर से शिकायद दर्च कराई गई थी पहलवान नाबालिक पहलवान ने शिकायद दर्च कराई थी ब्रिजबुशन शरन सिंग के खिलाफ यौन सूशन का आरोप लेकिन अब ये सभी आरोप वापस ले लिए गये हैं नाबालिक महला पहलवान की ओर से शंक लड़की के दौरा जिस तरशी शिकायत दज करवाई गया थी और उसी शिटायत के आदार पर पॉसको एक्ट के तहस्मामला रेजिटाट किया गया था हमारे सुतर बताते हैं कि बाद में इस मामले में नवाली के लड़की के दौरा अपना एक स्टेट्मेंट जो है वो वाफस लिया गया है लेकिन इस मामले में दिल्ली पुलिस के दौरा अब तक कोई भी आपचारिक तौर पर जानकारी साजान नहीं की जा रही है क्योंकि दिल्ली पुलिस के सुतर बताते हैं कि इस मामले में नवाली के लड़की से जोड़ा मामला है लिहाजा इस मामले की जो तमाम स्टेट्स रिपोर्ट जो है वो कोड के सामने ही रखा जा रहा है इस मामले पर आप्चारि नहीं की जा सकती है शंकर धन्यवार इस वक्ट पूरी जानकारी देने के लिए तो नाबालिक प्छलवाण ने अपने शिकायत वापस ली है अपनी statement वापस ली है जिसका असर जाहिड सी बात है केस पर भी पड़ेगा लेकिन दिल्ली पुलिस के और से भी कुछ नहीं कहा गया है